नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को gm Shaikh के बारे में बताया जाएगा। महत्वपूर्ण कलाकार हैं। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और एक प्यारा सा सुंदर सा एक कमेंट भी कर दीजिएगा जिसका हमें इंतजार रहता है। और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए। दोनों चैनल फ्री हैं, कोई भी पैसा नहीं पड़ता है। आपके किसी भी प्रकार के कोई डाउट हैं या आप हमसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप हमसे वहां पर संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। दोनों चैनल के लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी, सभी लोग जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए फिर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। gm Shaikh, सबसे पहले इनका पूरा नाम जान लेते हैं। इनका पूरा नाम है गुलाम मोहम्मद शेख। gm Shaikh का पूरा नाम है गुलाम मोहम्मद शेख और यहाँ से भी प्रश्न आपके पेपर में पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा। फिर इनका जन्म कहाँ हुआ था? 1937 ईस्वी सुरेंद्र नगर। और ये सुरेंद्र नगर कहाँ पड़ता है? तो गुजरात राज्य में। गुजरात में इनका जन्म हुआ था 1937 में। और इनकी पत्नी का क्या नाम है? तो नीलिमा शेख। ध्यान रखिएगा, इनकी पत्नी कौन है? नीलिमा शेख। 1954 में बड़ौदा कला विद्यालय से एन एस बेंद्रे के सानिध्य में डिप्लोमा प्राप्त किया और बाद में बड़ौदा में ही कला इतिहास के प्रोफेसर बन गए। तो इन्होंने कला की शिक्षा कहाँ से ली? तो ध्यान रखिएगा बड़ौदा कला विद्यालय से। और वहाँ पर शिक्षक कौन थे, यानी किसके सानिध्य में, किसके निर्देशन में इन्होंने पढ़ाई की? तो एन एस बेंद्रे वहाँ पर शिक्षक थे और इन्हीं के सानिध्य में इन्होंने बड़ौदा कला विद्यालय से कला का डिप्लोमा प्राप्त किया। फिर कला की शिक्षा प्राप्त करने के बाद बड़ौदा में ही ये कला इतिहास के प्रोफेसर बन जाते हैं। फिर 1963 में कला शिक्षा प्राप्त करने ये royal college of art London चले गए। फिर आगे की पढ़ाई करने के लिए ये कहाँ जाते हैं? Royal college of art London यानी इंग्लैंड चले गए। 1987 से 2002 तक ये शिकागो आर्ट इंस्टीट्यूशन में विजिटिंग प्रोफेसर रहे। तो ये विजिटिंग प्रोफेसर कहाँ के रहते हैं, ध्यान दीजिएगा, शिकागो आर्ट इंस्टीट्यूशन। और 1969 से 1973 तक कला पत्रिका वृश्चिक का संपादन किया। तो इन्होंने कौन सी पत्रिका का संपादन किया? तो कौन सी पत्रिका है? वृश्चिक, इसका भी ध्यान रखिएगा। ये कलाकार यानी चित्रकार, छापाकार, लेखक, कवि, कला समीक्षक और कला इतिहासकार भी हैं। तो ध्यान दीजिएगा, ये चित्रकार भी हैं, छापाकार भी हैं और लेखक भी हैं, कवि भी हैं, कला समीक्षक भी हैं और कला इतिहासकार भी हैं। फिर आगे देखिए, इनके चित्रों में प्रतीक्षा, भ्रमण, चक्कर खाते रास्ते, अपने केश संवारती पीठ किए बैठी कोई स्त्री, नहाती हुई स्त्री, खिड़की तथा द्वार से बाहर देखती हुई स्त्री आदि प्रकार की स्थितियां दिखाई पड़ती हैं। तो इनके चित्रों में किस प्रकार की चीज़ें चित्रित की गई हैं, यानी कौन से विषयों का इन्होंने चित्रण किया है, तो वो चीज़ यहाँ पर दी हुई है। इन्होंने अपने चित्रों में वर्णमाला के अक्षरों का भी प्रयोग किया है, विशेष ध्यान दीजिएगा। इन्होंने अपने चित्रों में वर्णमाला के अक्षरों का प्रयोग किया है। देखिए, जो चीज़ें दूसरे कलाकारों से अलग हैं वही आपको ध्यान देनी है, वही आपके पेपर में पूछी जाएंगी। तो इन्होंने वर्णमाला के अक्षरों का प्रयोग अपने चित्रों में किया है, तो इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। लेखन के क्षेत्र में इन्होंने मुगल तथा आधुनिक काल पर अपनी दृष्टि से प्रकाश डाला और इनकी कला पर भारतीय लघु चित्र शैलियों का प्रभाव है। तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। gm Shaikh की जो कला शैली है उस पर भारतीय लघु चित्र शैलियों का प्रभाव है और इनका चित्र शहर बिकाऊ है की प्रेरणा गुजरात के हिंदू मुस्लिम दंगों से ली गई है। इस चित्र के केंद्र में सिलसिला फिल्म प्रदर्शित होती दिखाई गई है और इसमें तीन लोग सिगरेट सुलगाते हुए बनाए गए हैं। इनका जो चित्र है शहर बिकाऊ है, इस चित्र में सिलसिला फिल्म प्रदर्शित होती दिखाई गई है और इसी चित्र में तीन व्यक्ति सिगरेट सुलगाते हुए प्रदर्शित हैं, यानी दिखाए गए हैं, चित्रित किए गए हैं। फिर gm Shaikh ने आधुनिक शहरी पाशविकता, क्रूरता, चारित्रिक पतन के पीछे मुंबई की फिल्मों को उत्तरदायी माना है। तो इन्होंने आधुनिक शहरी पाशविकता यानी कि जो बर्बर या फिर पशुओं के समान लोगों का जो व्यवहार होता जा रहा है, क्रूरता और चारित्रिक पतन, इसके पीछे इन्होंने मुंबई की फिल्मों को उत्तरदायी माना है। यानी ऐसा माना है कि जो फिल्में हैं मुंबई की, यही इस प्रकार की चीज़ें जो हो रही हैं उसके पीछे उत्तरदायी हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, 1981 में दिल्ली तथा मुंबई की प्रदर्शनी प्लेस फॉर पीपल में यह भी छह चित्रकारों में से एक थे। यानी कि जो प्रदर्शनी थी प्लेस फॉर पीपल, तो यहाँ पर छह चित्रकारों में से जो आपके gm Shaikh हैं ये भी शामिल थे और ये कबीर दास से बहुत प्रभावित थे। तो ध्यान रखिएगा, gm Shaikh कबीर दास से बहुत प्रभावित थे, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर आगे आते हैं इनके प्रमुख चित्र। तो पहला चित्र है लंबी अनुपस्थित के बाद घर वापसी, शहर बिकाऊ है। इस चित्र के बारे में आपको बताया भी गया है इस चित्र में क्या दिखाया गया है। और स्मृति और संगीत के बीच, बोलती सड़क, कहत कबीर श्रृंखला, प्रतीक्षा और घुमक्कड़ के बीच में, स्टोरी ऑफ अल्फ़ाबेट और अ ट्री ऑफ लाइफ। फिर है स्मृति और संगीत के बीच जादूगर और फकीर। तो ये हो गए इनके चित्र। फिर आगे आते हैं इनके पुरस्कार व सम्मान। तो उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें मिला पद्मश्री, फिर 2002 में इन्हें कालिदास सम्मान मिला, और 2009 में इन्हें मिला राजा रवि वर्मा पुरस्कार। फिर 2014 में मिला इन्हें पद्म भूषण। तो ये हो गए इनके पुरस्कार और सम्मान। तो इसी के साथ ये वीडियो भी समाप्त होती है और gm Shaikh से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट थे आपको सारे बता दिए गए हैं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने सभी साथियों के साथ में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर कर लीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जैसे ही नेक्स्ट वीडियोस अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।